हेलो PUBG लवर्स, एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूँ मेरे YouTube channel BABA PANCHAL GAMING के अंदर। तो फिलहाल इंडिया में PUBG बैन है और PUBG खेलने वाले बिल्कुल, यानी PUBG का कोई अल्टरनेटिव नहीं है दोस्तों। अगर PUBG का अल्टरनेटिव है तो वो खुद PUBG है। तो आप लोगों के लिए मैं लेके आया हूँ दोस्तों कि pubg mobile का कोरियन Version आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं बिना थर्ड पार्टी के। PUBG का कोरियन Version आप कैसे डाउनलोड करें तो आपको मैं इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ आज। जिनके मोबाइल में ऑलरेडी PUBG का कोरियन Version है तो सिंपल सा है, आप उसे इस वीडियो के थ्रू अपडेट भी कर सकते हैं, because यहाँ पे आपको किसी भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपको आपके मोबाइल के play store से ही PUBG का कोरियन Version मैं आपको यहाँ पे अपडेट करवा देता हूँ। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि फटाफट से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो। बेसिकली मेरे चैनल पे आपको pubg mobile के गेम प्ले वीडियोस मिलेंगे, जो कि मैं गेम प्ले खेलता हूँ और उसे अपने यूट्यूब चैनल पे अपलोड करता हूँ, तो आप मेरा गेम प्ले भी एंजॉय कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको सिंपल सा सब्सक्राइब करना है। सब्सक्राइब करने के बाद आपको बेल आइकन के ऑप्शन को ऑन कर लेना है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
There can only be one winner. Let's go!
Pubg mobile Korea version update करने के लिए आपको सिंपल कुछ स्टेप फॉलो करने होंगे। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के play store पे आ जाना है। play store पे आ जाने के बाद आपको सर्च करना है सोलो VPN। सोलो VPN आप सर्च करेंगे तो आपको एक ये एप्लीकेशन मिलेगी जिसे आप अपने मोबाइल में डाउनलोड कर लीजिएगा। मेरे फ़ोन में ऑलरेडी डाउनलोड है तो इसे मैं ओपन कर लेता हूँ। तो जैसे ही ओपन कर लूँगा तो मुझे कुछ ऐसा इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पे साउथ कोरिया का आप VPN सेलेक्ट करना है और VPN सेलेक्ट करने के बाद सिंपल से इसे कनेक्ट कर देना है। देखिए आपका VPN कनेक्ट हो गया। VPN कनेक्ट करने होने के बाद आपको सेटिंग में आ जाना है। सेटिंग में आ जाने के बाद आपको एप्लीकेशन मैनेजमेंट में जाके आपको गूगल play store का जितना भी डेटा है वो आपको क्लियर कर देना है। तो इसके लिए गूगल play store में सर्च कर लेता हूँ। गूगल play store यहाँ पे देखिए मैं ढूंढ लेता हूँ, ये मेरे को यहाँ पे गूगल play store मिल चुका है। तो यहाँ पे देखिए सिंपल सा मैं यहाँ पे डेटा में गया और ये मैंने पूरा डेटा कैशे और क्लियर डेटा पूरा दोनों कर दिया दोस्तों। अब इसके बाद अब वापस से मुझे बैक आना है। बैक आ जाने के बाद वापस से गूगल play store ओपन कर लेते हैं। play store ओपन करने के बाद आपको अपने आईडी जो है यहाँ पे आपको अपनी दूसरी जीमेल आईडी यूज़ करनी पड़ेगी फ्रेंड्स। आपको एक नई जीमेल आईडी बना लेना है और वापस से एक नई जीमेल आईडी के साथ लॉगिन करिएगा। लॉगिन करने के बाद आप सिंपल से PUBG डाल के सर्च करेंगे तो आपको यहाँ पे pubg mobile Google play store पे मिल जाएगा, जो कि कोरिया का गूगल play store है। ठीक है, तो यहाँ से मैंने ऑलरेडी अपडेट कर लिया है अपना pubg mobile। तो आप भी अगर आपके फ़ोन में नहीं है तो कोरियन Version डाउनलोड भी आप कर सकते हैं, और अगर कोरियन Version आपके मोबाइल में अवेलेबल है तो आप उसे वहाँ यहाँ से अपडेट कर सकते हैं। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे डाउनलोड कर रखा है, तो मैं इसे अब आपको चला के दिखा देता हूँ कि ऑल एक्चुअल में ये अपडेट हुआ है नहीं हुआ है, तो आप चेक कर लीजिए।
तो यहाँ पे मैं अपना pubg mobile ओपन कर लेता हूँ गूगल play store के थ्रू। तो यहाँ पे pubg mobile अभी ओपन हो रहा है दोस्तों। तो फाइनली यहाँ पे मेरा pubg mobile ओपन हो गया और आप देख सकते हैं कि मेरा Pubg कोरिया जो Version है वो अपडेट हो चुका है मेरे फ़ोन की स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। तो फिलहाल वीडियो में सिर्फ इतना ही दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और फटाफट से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों, क्योंकि मैं यहाँ पे अपने pubg mobile के गेम प्ले वीडियो अपलोड करता रहता हूँ।